Hello student, welcome to VIDYA LAXMI COACHING. Student, मैं आप लोगों के लिए आज क्लास एट mathematics एक्सरसाइज एक पॉइंट एक क्वेश्चन नंबर बारह से लेकर आए हैं, जो कि बहुत ही सरल और आसान भाषा में बताएंगे। तो चलिए मेरे साथ अंत तक बने रहिए और मैं आपके साथ विजय कुमार मंडल। तो देखिए बारह नंबर क्वेश्चन है कि दो परिमेय संख्याओं का योगफल माइनस तीन है, यदि इनमें से एक परिमेय संख्या माइनस ग्यारह बटा छः हो तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। तो देखिए आपको योगफल दिया हुआ माइनस तीन और इनमें से एक संख्या दिया हुआ माइनस ग्यारह बटा छः, तो आपको दूसरी संख्या ज्ञात करना। तो दूसरी संख्या ज्ञात करने के लिए पहले हमको मान लेना होगा, क्लियर। तो चलिए पहले हम लोग मान लेते हैं कि माना कि माना कि दूसरी संख्या बराबर x, ठीक है। अब करते हैं प्रश्न से। तो देखिए पहला संख्या दे रखा है माइनस ग्यारह बटा छः, माइनस ग्यारह बटा छः, और क्वेश्चन बोल रहे हैं कि दो परिमेय संख्या की योगफल, तो योगफल बोल रहा है तो पहला संख्या और योगफल जो माने हैं वो योगफल योगफल माइनस तीन है, यानी इक्वल टू माइनस तीन है, ठीक है। फिर से क्वेश्चन समझिए, हम माना कि दूसरी संख्या x और पहला संख्या दिया हुआ है ग्यारह माइनस छः और बोल रहा है कि दो परिमेय संख्या की योगफल माइनस तीन है, तो योगफल बोला तो यहाँ पर योगफल लिखेंगे, अंतर बोलेगा तो यहाँ पर अंतर लिखेंगे, भागफल बोलेगा तो यहाँ पर भाग लिखेंगे, और योगफल माइनस तीन है माने इक्वल टू माइनस तीन है, ठीक है। अब हम लोग कैलकुलेट करते हैं तो देखिए x को x रख लेते हैं और बराबर में लेते हैं माइनस तीन, इधर बराबर की इधर माइनस है तो उधर चला जाएंगे, बराबर के उधर तो प्लस हो जाएंगे, यहाँ कुछ नहीं माने एक है। फिर उसी तरह कीजिए x इक्वल टू तो तीन छः अठारह प्लस एक है तो ग्यारह के ग्यारह हो जाएगा, फिर नीचे छः हो जाएगा, फिर x इक्वल टू अठारह में ग्यारह गया तो सात बचा, बड़ा में माइनस है तो माइनस बटा छः, तो लिख सकते हैं अतः दूसरी संख्या बराबर माइनस सात बटा छः। ओके, अब देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन है कि माइनस एक में क्या जोड़ा जाए कि सात बटा पाँच प्राप्त हो। क्या जोड़ा जाए कि सात बटा पाँच, तो एक्स जोड़ा जाए। तो मान लीजिए कि माना कि संख्या बराबर एक्स, तो यहाँ से करते हैं प्रश्न से, तो बराबर माइनस एक में क्या जोड़ा जाए, तो माइनस एक में एक्स जोड़ा जाए तो बराबर कितना प्राप्त होगा, सात बटा पाँच प्राप्त होगा माने बराबर। तो फिर एक्स को इधर ही रख लेते हैं, अब बराबर वाला लिखते हैं सात बटा पाँच, इधर माइनस है उधर चला गया तो प्लस में हो गया। फिर उसी तरह कैलकुलेट कीजिए, एक्स बराबर यहाँ पर कुछ नहीं माने एक है तो एक गुना सात सात प्लस पाँच एक के पाँच फिर बटा पाँच एक के पाँच। यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं एक्स इक्वल टू सात और पाँच बारह बटा पाँच, यानी अतः संख्या बराबर बारह बटा पाँच, यानी बारह बटा पाँच जोड़ने पर सात बटा पाँच प्राप्त होंगे। ओके, फिर अब चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए, मतलब दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल माइनस बारह है, यदि उनमें से एक संख्या इतना है तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। यानी दो परिमेय संख्या का गुणनफल इतना है, यानी आपको गुना करना है, उसमें से एक संख्या इतना दिया हुआ तो दूसरी संख्या ज्ञात करना, तो हम लोग को दूसरी संख्या मानना पड़ेगा। तो माना कि दूसरी संख्या बराबर एक्स, तो फिर उसी तरह कीजिए प्रश्न से, तो एक संख्या दिया हुआ है माइनस तीन बटा चार और बोल रहा है कि गुणनफल, यानी गुणनफल योगफल बोलेगा योगफल, तो x x equal to minus बारह, ठीक है। तो फिर उसी तरह कीजिए, एक्स को एक्स रख दीजिए बराबर माइनस बारह, कोई चीज़ गुना में है और बराबर के उधर चला जाएगा तो गुना में ही रहेंगे, लेकिन ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर हो जाएंगे। फिर से कोई चीज़ गुना में रहेगा, अगर बराबर के उधर ले जाएंगे तो ऊपर का नीचे और नीचे का ऊपर हो जाएगा, ठीक है। देखिए माइनस माइनस कैंसिल और तीन चार बारह, यानी एक्स बराबर चार गुने चार, तो एक्स बराबर चार चार सोलह। तो हम लोग लिख सकते हैं कि अतः दूसरी संख्या इक्वल टू सोलह। क्लियर? तो देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन, माइनस सात बटा तेरह से कौन सी संख्या को गुना करें कि अट्ठाईस प्राप्त हो। माइनस सात बटा तेरह से कौन सी संख्या, तो आपको मानना होगा कोई संख्या। तो चलिए मान लेते हैं, माना कि संख्या बराबर एक्स, ठीक है। तो उसी तरह प्रश्न से तो बोला माइनस सात बटा तेरह में, तो माइनस सात बटा तेरह कौन सी संख्या गुना किए कि बोला बराबर अट्ठाईस हो जाएगा, तो एक्स गुना करें तो बराबर अट्ठाईस हो जाएगा। फिर उसी तरह एक्स को एक्स रखते हैं, अब बराबर वाला लेते हैं, जब गुना को बराबर किधर लाएंगे तो ऊपर का नीचे और नीचे का ऊपर हो जाते हैं, तो काटिए सात चार अट्ठाईस, यानी एक्स इक्वल टू चार गुने तेरह, नीचे का माइनस टू ऊपर चला जाएगा, तो इसीलिए एक्स इक्वल टू चार तेरह बावन माइनस है, तो लिख सकते हैं अतः संख्या बराबर माइनस बावन। ओके, आई होप आप समझ गए होंगे।